Mumbai से अडानी कंपनी का 6000 किलो का लोहे का पुल चोरी, चार गिरफ्तार। Mumbai, यह है एक भारोत्तोलन चैंपियन की उपलब्धि। पिछले महीने मलाड पश्चिम से दूर लगभग 90 फीट लंबा 6000 किलोग्राम वजनी लोहे का पुल बनाया गया था। अब मलाड बैक रोड से विशाल संरचना को तोड़कर ले जाने के आरोप में चार लोगों को गिरफ्तार किया गया है। अदानी इलेक्ट्रिसिटी के विशाल बिजली के तारों को नाले से परे के क्षेत्रों तक ले जाने के लिए पिछले साल जून में एक नाले पर अस्थायी पुल बनाया गया था। पुल चोरों को पकड़ने के लिए पुलिस कैमरे में कैद वाहन ढूंढती है। Mumbai, 26 जून को मलाड नाले पर अडानी इलेक्ट्रिसिटी के केबल ले जाने के लिए बनाए गए टूटे हुए लोहे के पुल के गायब पाए जाने के बाद अडानी इलेक्ट्रिसिटी के प्रतिनिधियों द्वारा बांगुर नगर पुलिस स्टेशन में एक आपराधिक मामला दर्ज कराया गया था। आखिरी बार जब घटनास्थल पर पुल देखा गया था। केरल में सोना लूटने के आरोप में आंध्र प्रदेश का ऊंची उड़ान भरने वाला लुटेरा गिरफ्तार। वह अपने ऊपर भगवान परशुराम का टैटू बनवाकर दिखावा करता था और लगभग पंखों वाला एक चोर था। वह आंध्र में अपने मूल स्थान से तिरुवनंतपुरम के लिए उड़ान भरता था, अमीर घरों में सेंध लगाता था और फिर लूट के साथ वापस उड़ जाता था। केरल में सोना लूटने के आरोप में आंध्र प्रदेश का ऊंची उड़ान भरने वाला लुटेरा गिरफ्तार। आवश्यक अनुमति मिलने के बाद इस वर्ष अप्रैल में इसके स्थान पर एक स्थायी पुल बन गया। पुराने पुल को क्रेनों का उपयोग करके हटा दिया गया और मलाड बैक रोड के अंत में गाड़ियों को ले जाने के लिए रख दिया गया। जून में एक दिन यह अचानक नष्ट हो गया और किसी को अंदाजा नहीं था कि यह कैसे गायब हो गया होगा। मलाड बैक रोड के उस हिस्से के आसपास कोई कैमरे नहीं है जहां पुल रखा गया था। 26 जून को अडानी इलेक्ट्रिसिटी के प्रतिनिधियों को पता चला कि पुल जहां रखा गया था वहां से गायब हो गया है। आखिरी बार इसे घटनास्थल पर 6 जून को देखा गया था। अदानी इलेक्ट्रिसिटी के एक वरिष्ठ अधिकारी द्वारा दिए गए बयान के आधार पर 26 जून को एक प्राथमिकी दर्ज की गई थी। एफआईआर में लोहे के ढांचे की कीमत दो लाख रुपए आंकी गई है। घटनास्थल के आसपास कोई निगरानी कैमरे नहीं होने के कारण पुलिस ने बैक रोड के बाकी हिस्सों पर लगे कैमरों से फुटेज की जांच की। कैमरे ने 11 जून को पुल की दिशा में एक बड़े वाहन को जाते हुए कैद किया था। वाहन को उसके पंजीकरण नंबर के आधार पर ट्रैक किया गया था।
यह पता चला कि वाहन गैस कटर मशीनें ले जा रहा था, जिनका उपयोग अडानी इलेक्ट्रिसिटी को सूचित किए बिना लोहे के पुल को तोड़ने और परिवहन करने के लिए किया गया था। पुलिस ने बताया कि पुल की चोरी के आरोप में गिरफ्तार किए गए चार लोगों में से एक उस कंपनी का है जिसे पुल बनाने का ठेका दिया गया था। अदानी इलेक्ट्रिसिटी Mumbai लिमिटेड के एक प्रवक्ता ने कहा, Mumbai पुलिस की त्वरित कार्रवाई से साइट से चोरी की गई सामग्री बरामद कर ली गई है। जांच जारी है।